स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। सभी मित्रों को सुप्रभात, very good morning to all of you. 69000भर्ती update और चर्चा कई महत्वपूर्ण अपडेट पर करनी है। आज के मॉर्निंग सेशन में आज के प्रमुख अखबारों से कई महत्वपूर्ण अपडेट को कवर करेंगे, जिनमें प्रमुखता से बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में सरकार अब आर या पार की लड़ाई बची हुई है। आज होगी सड़सठ आठ सड़सठ चयनित लिस्ट को रद्द करने की सुनवाई। लोहा सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य सरकार चयनित लिस्ट पर आज बहुत महत्वपूर्ण सुनवाई है और इसके बारे में आपको अपडेट लगातार मिलती रहेगी। इसके अलावा उत्तर कुंजी विवाद भी सुप्रीम कोर्ट की चौखट पर दस्तक दे चुका है। कस्तूरबा गांधी विद्यालय प्रकरण में एसटीएफ जांच लगातार चल रही है और इन सभी चीज़ों के बीच में बहुत महत्वपूर्ण है कि आपकी एकजुटता कितना है और वहीं इस भर्ती का भविष्य तय करेगी। अगर आप एकजुट हैं अपने अधिकारों को लेकर, सभी विपक्ष में जो भी सबके अधिकार हैं वो आपके समक्ष दिख रहे हैं, लेकिन अगर आप चयनित हैं और आपकी एकजुटता नहीं है तो कहीं ना कहीं प्रश्न चिन्ह है इस बात पर कि आप आगे क्या करने वाले हैं। चलिए फटाफट सही अपडेट को कवर कर लेते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट में सरकार है और अभी तक डेट का जो प्रकरण है अभी क्लेरिफाई नहीं हुआ है। कल ही से आपस में एक तना तनी का देखा जा रहा है लीगल टीम लोगों के बीच में भी काफ़ी ज़्यादा, कोई बोल रहा है कि अभी ये हुआ है, कोई बोल रहा है कभी ये हुआ है। तो भैया ध्यान से सुन लीजिए, 12 तारीख का जो आपने पीडीएफ देखा होगा सरकार की तरफ से जो भी चीज़ें लगाई गई मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन में, वो उसमें लास्ट में डेट मेंशन है 12 तारीख, 12 जून 2020। यानी कि जब वो मेंशन हो जाएगी तभी तो वो सबको विपक्ष पक्ष को मिलेगी वो पीडीएफ, इतना तो आपको पता ही होगा ना। दूसरी महत्वपूर्ण बात, सरकार ने अपना एओआर चेंज किया। सबसे महत्वपूर्ण बात देखिए, मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन में कोई भी चीज़ें त्रुटि नहीं होती वहाँ पर, ठीक है ना, डिफेक्ट वाली बात नहीं होती है, जैसा लीगल टीम ने बताया है उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ, और उसमें कोई डिफेक्ट वाली बात होती नहीं है। दूसरी महत्वपूर्ण बात इसमें यह है कि आपके सरकार ने ए ओ आर यानी एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड जो पैरवी में सबसे महत्वपूर्णता रहती है वो कौन है, उनको बदला गया है, ठीक है ना। और ये इसी वजह से हुआ है कि यू यू ललित साहब की जो बेंच है वो बहुत मायने रखती है सभी के लिए, सभी के लिए यू यू ललित साहब की बेंच, क्योंकि इन्हीं को पूरा प्रकरण पिछली सुनवाई में 9 जून की सुनवाई में इतना ज़्यादा उल्टा सीधा क्यों हो गया है, इतना ज़्यादा मतिभ्रम क्यों दोनों जजों का कर दिया गया? क्योंकि तीन खंडी पीठ है, यू यू ललित साहब अल्टरनेट डेज पे बैठ रहे हैं और सरकार की पूरी मंशा रहेगी कि उन्हीं की बेंच में लगाया जाए जिस दिन वो बैठे हैं, और मोस्ट प्रोबेबली है कि फ्राइडे को ही वो बैठेंगे और फ्राइडे को ही अपना केस टेकअप होने की संभावना हो सकती है। हालांकि अब इसमें यू यू ललित साहब अगर पहले बैठ जाते हैं, सरकार अर्जेंसी फाइल करके अपना काम करेगी ही करेगी, लेकिन आज की सुनवाई भी तो आज चयनित लिस्ट को लेकर भी है जिसमें सरकार को तलब किया जा सकता है। बहरहाल इन सभी चीज़ों के बीच में आपकी सड़सठ आठ सड़सठ जो वैलिड लोग हैं, इसमें फर्जी लोगों की मैं बात कभी नहीं करता हूँ, हमेशा वैलिड लोगों की बात करता हूँ, वो कितने ज़्यादा एकजुट हैं और सेकंड काउंसलिंग में जो उनको पता है कि मेरा मौका पक्का आ जाएगा, कंफर्म है वो कि मेरा हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होना है, तो वो भी अपनी एकजुटता को प्रदर्शित करें। और मैं देख रहा हूँ कल ही से काफ़ी चैनल्स वाले, जो न्यूज़ चैनल्स वाले हैं, जिनको लोग देखना नहीं, आज तक किसी ने नाम नहीं सुना था, जैसे एक हो गया ये भारत न्यूज़ करके एक चैनल है, भारत समाचार करके I think, वो वोटिंग करा रहे हैं अपने अपने हिसाब से, भर्ती रद्द होनी चाहिए कि नहीं, मतलब न्यूज़ चैनल्स होने के बावजूद भी आप ऐसा ऐसे वाकया करते हो जो अपने आप में आ, मतलब कंट्राडिक्टरी है और कहीं ना कहीं इन सारी चीज़ों के बीच में प्रश्न चिन्ह ना लग जाए आपके ऊपर, ये बात बहुत गंभीरता से सोचनी बात है, है ना। अब आप सोचोगे कि भर्ती रद्द होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। अब पास होने वालों की संख्या, ये तो एक तरफा आपका वोटिंग हो गया ना, पास होने वाले की संख्या कुछ है, नहीं पास होने और फेलियर लोगों की और आने वाली भर्तियों लोगों की संख्या कुछ है, तो यहाँ पे तो ये पलड़ा खुद ही भारी है अपने आप में, है ना। तो ये मूर्खतापूर्ण वोटिंग करा के कुछ सिद्ध होने वाला नहीं है। जो सही है सही के साथ रहिए, एक तरफा वाली बात होनी नहीं चाहिए कहीं पर भी। लोगों को मानसिक प्रताड़ित कर रहे हैं आप लोग, सीधे और स्पष्ट बात है। कोई भी भर्ती ऐसी उठाकर दिखा दीजिए जिसमें इतना ज़्यादा भ्रष्टाचारिता का जो प्रश्न चिन्ह है वो नहीं देखने को मिला होगा। आज तक तो किसी ने इतना प्रश्न चिन्ह उठाए क्यों? उसके पीछे रीज़न है कि खटिया खड़ी हो गई है ऐसे लोगों की और इन पर प्रश्न चिन्ह तो बनता ही बनता है। बहरहाल आगे बातचीत करते हैं। बाकी उत्तर कुंजी विवाद तो आप सभी को पता है कि उत्तर कुंजी विवाद जो है आ, वो सुप्रीम कोर्ट के दस्तक दे चुका है, सुप्रीम कोर्ट में दस्तक दे चुका है, दरवाज़ा खटखटा चुका है। और उसके लिए आप सभी को पता था कि जैसे ही डीवी से आपको सरकार को राहत मिली थी, स्टे हटा था, उसी में सबसे स्पष्ट बात है कि लीगल टीम ने उसी के जस्ट बाद आपका कैविएट दाखिल कर दिया था सुप्रीम कोर्ट में। इसके बाद सरकार ने भी अपना कैविएट दाखिल, तो लगभग दो कैविएट दाखिल थे और कल भी एक संभवतः कैविएट देखने को मिला था यहाँ पर। तो आंसर की मामले की गंभीरता को देखते हुए कैविएट के साथ टीम पहले से सतर्क है। अब सिंगल वाली गलती नहीं, क्योंकि सिंगल बेंच में गलती हुई थी। देखिए अब यहाँ पर आप बोलेंगे कि मैं विरोध करता हूँ, कुछ लोगों को मैं कमेंट देखता हूँ बार बार, भैया मेरे विरोध करने से आप रुक जाओगे तो बहुत अच्छी बात है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अहित हो रहा है दो वर्षों से लोगों का, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पर सीधे सीधे स्पष्ट बोल रहा हूँ कि आपका अधिकार है, आप अपने अधिकारों के लिए जा रहे हैं, आपके अधिकारों का हनन हो रहा है तो आप जा रहे हो। लेकिन एक बात मुझे ये बताना कि जो सड़सठ आठ सड़सठ अभ्यर्थी जो चयनित हो चुके हैं या जो सेकंड काउंसलिंग में चयनित होंगे, उनके अधिकार नहीं हैं क्या? सिर्फ एक प्रश्न सीधा और सटीक उसका उत्तर दे दीजिएगा। अगर नहीं है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि सब लोग तो समतुल्य होते हैं, मुझे पता है। अब ये चयनित हो चुके हैं, इनके भी तो अधिकार हैं जो मानसिक प्रताड़ित हो रहे हैं। ये चयनित होने के बावजूद भी मानसिक प्रताड़ित हो रहे हैं, काउंसलिंग में जाकर वापस आने पर भी मानसिक प्रताड़ित हो रहे हैं, तो इनके अधिकार कहाँ चले गए? इस बात का उत्तर किसी के पास हो तो भैया दे देना। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि उत्तर कुंजी में कई लोग मुझे बोल रहे हैं कि आप भी जानते हैं, मुझे तो पता ही है भैया, मैं तो तीन प्रश्नों को साल भर डेढ़ साल से उठा रहा हूँ, तो मुझे क्या बता रहे हो कि होगा कि नहीं होगा। लेकिन मैंने कल भी बोला था और आज भी बोलूँगा और भविष्य में भी बोलता रहूँगा जब तक भर्ती पूर्ण नहीं हो जाती, कि भर्ती प्रक्रिया को फंसाने के लिए, रद्द करने के लिए, रोकने के लिए अगर आप खड़े होगे तो आपका साथ नहीं दूंगा। इस चैनल से एकदम स्पष्ट बोल रहा हूँ। अगर आप अपने अधिकारों के लिए जाओगे, अपने राइट्स के लिए जाओगे, हमेशा आपका साथ देता रहूँगा। लेकिन फर्जी काम करोगे तो कोई साथ नहीं देगा। इस बात को कोई साथ दे या ना दे, मैं नहीं दूंगा, सीधी और स्पष्ट बात है। क्योंकि यहाँ पर अधिकार योग्यतम अभ्यर्थियों का है, जो पहली लिस्ट में चयनित हैं, वैलिड लोग हैं। मैं फर्जियों की बात नहीं कर रहा, फर्जी तो आज पकड़े जा रहे हैं, कल भी पकड़े जाएंगे, काउंसलिंग में भी पकड़े जाएंगे, मैं उनकी बात ही नहीं कर रहा हूँ। लेकिन एक बात एकदम स्पष्ट तरीके से समझ लीजिएगा, भर्ती को रद्द रोकने की बात अगर आपके मन में है तो आप ये ख्याल निकाल दीजिए कि Rai Educational चैनल आपकी मदद करेगा। हाँ, अपने अधिकारियों के लिए आप लड़ रहे हैं और भर्ती पर किसी प्रकार का कटाक्षेप, किसी प्रकार का रोना, किसी प्रकार का रोकना अगर आप नहीं करते हो तो आप हंड्रेड परसेंट ये जान लो कि Rai Educational चैनल हमेशा आपके साथ खड़ा हुआ है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अधिकारों के लिए। आ, कुछ न्यूज़ अपडेट और हैं, इस पर एकदम स्पष्ट बात कर लूँ। उनहत्तर शिक्षक भर्ती मामले में फिर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती मामले में अदालती रिश्ता खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है और लेगा भी कैसे, लोगों को प्रेम हो चुका है इस चीज़ से। इलाहाबाद हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में एक के बाद एक याचिका दायर की जा रही है। इसी क्रम में अब कुछ अभ्यर्थियों ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। अमित त्रिपाठी और ऋषभ मिश्रा ने शिक्षक भर्ती परीक्षा में कई विवादित प्रश्नों के मामले में लेकर लखनऊ की खंडपीठ द्वारा दिए गए फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुमति याचिका एसएलपी दायर की है। इससे पहले शनिवार को उत्तर प्रदेश सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में आवेदन दाखिल कर उस आदेश में बदलाव करने की गुहार लगाई थी, जिसमें उनहत्तर सहायक अध्यापकों की भर्ती में करीब सैंतीस हज़ार पदों पर रोक लगा दी गई थी। अब ये बताया जा रहा है कि सैंतीस हज़ार परीक्षार्थी शिक्षा मित्र हैं और जिन्होंने इस परीक्षा में चालीस पैंतालीस फीसदी अंक प्राप्त किया है। हालांकि सरकार का कहना है कि इसकी संख्या कम है, सरकार ने सभी उनहत्तर हज़ार पदों पर भर्ती करने की इजाज़त मांगी है।
शिक्षा मित्रों की तरह सूबे के अनुदेशकों को ने भी मांगा वेटेज, बहुत बढ़िया। अब सभी को वेटेज चाहिए और बहुत अच्छी बात भी है, शिक्षा मित्रों की तरह ही इनको वेटेज चाहिए, इनको भी तिरसठ अंक देकर हर जगह इनको प्रचलित किया जाए, इनको भी पहुंचाया जाए, सही बात है, है ना, क्योंकि न्याय है, सबका अधिकार है और सब अपने अधिकार की मांग करेंगे करेंगे, बहुत अच्छी बात है। अब ये सरकार को देखना है कि कितनी तरीके से भर्ती को फंसाने वाले लोग हैं और कितनी तरीके से, क्योंकि अधिकार तो है सबका, लेकिन इन अधिकारों के बीच में ये जो है, सीधी बात बोल रहा हूँ, बुरा लग रहा है लगे कि लगना भी चाहिए, क्योंकि एक पक्ष विशेष की वजह से ये पूरी भर्ती प्रक्रिया हर तरफ से फंस रही है और इन्हीं का पूरा क्रियाकलाप है जो भर्ती प्रक्रिया को चारों तरफ से फंसाते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने ही जो शिक्षा को गर्त में ढकेला है, इन्हीं की वजह से आज शिक्षा का जो रोड मैप निकाला जाता है, जो लिस्ट निकाली जाती है पूरे भारत में, यूपी को तीसवां इकतीसवां स्थान क्यों पायदान मिलता है? राज्यों की बात छोड़िए, केंद्र शासित प्रदेशों में भी कई केंद्र शासित प्रदेशों से भी पीछे है शिक्षा के मामले में। क्यों? इन्हीं की वजह से। पिछली भर्ती में जितने लोगों ने यहाँ पर क्रियाकलाप किया, और सिर्फ और सिर्फ इन्हीं का नहीं, इनके साथ साथ जितने लोग दीमक की तरह शिक्षा विभाग को चाट रहे हैं, खोखला कर चुके हैं पूरी नींव को। अब सरकार को ये देखना चाहिए कि किसके साथ सरकार है, योग्यता का ढोल मजीरा पीटती है सरकार, लेकिन योग्यता के पक्ष में है कि नहीं, वो देखने वाली बात होगी। बहरहाल सारी लेटेस्ट अपडेट कोर्ट अपडेट के लिए बने रहिए। धन्यवाद।